CCA की और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं देख की सबसे बड़ी पंचायत में अपने सार्ति साथी और अपने एक मजबूत हाथ के रूप में देख की सबसे बड़ी कि और किसी की इस छेत्र में नहीं है और पूरी सरदारी यहां बैठी है मुस्लिम समाज अल्प संक्या समाज जलित समाज पिछड़ा समाज आज 36 विराजरी यहां बैठी है वो चाहती है आपके एक निर्देश को लेना जब सड़कों का हाल खराब था चौजी साब ने एक ब सड़के जिनरे ना धरन देता ना जाती देखी हर समाज की हर गाओं की सड़क यहां बनाने आप काम किया जितने मत मुझे 22 में और 24 में बिले उससे हर मत में ज्यादे बुआ जी को मिलके जिने का यहां से काम करेंगे आज जर्वड कटिया के अंदर इस चुनावी सभा की अध्यक्ष्टा कर रहे संयुक्त अध्यक्ष्टा कर रहे आदन्य माया राम जी आदन्य हुसेन साब और हमारे आपके बीच बड़ा भावुक्पल है मैं याद दिलाएं चाहता हूँ आदन्य चौई साब को जब स्वर्गे चौद्री अजीत सिंग जी ने आदेश किया था स्वर्गे संजेश चौहान जी को कि मितलेश पाल जी 2009 के उप सुनाओं में जिता के लाना है उस समय भी आदन्य जेन जी इसी गाओं में आये थे और इसी सरदारी के सामने जो है जोड़दार तरीके से अपील करके गए थे और आज फिर सोबागे है हमारे आपके नेता और पश्चिम उत्तर प्रदेश नहीं देश के सबसे बड़े चौधरी आदन्य जेन जेन चौधरी जी का दोड़दार तालियों के से स्वागत करने काम करें उनके साथ चलके आए हमारे समाज की नाग और आदन्य मोदी जी के अशिर्वाद को प्राउट करके समाज की और सर्फ समाज को साथ लेके चलने वाले ऐसे हमारे कृशन पाल गूजर जी उनका भी हम जोड़दार तालियों के साथ स्वागत करते हैं आदन्य मंदन भाईया जी आदन्य तमाम अनिल मंती जी से लेके तमाम विधायक गण और जिनके लिए महफिल सजी है आदन्य मितलेश पाल जी और तमाम राष्ट्रे लोगदर और भारती जन्ता पार्टी के सब सांसत गण पूर सांसत विधायक पूर विधायक तमाम पार करता हूँ आदन्य चौदी साहब आपने बहुत छोटी उमर में पिता जी के जाने के बाद राजनीती में कम से कम और वैसे भी आपने कभी उनकी कमी महसूस होने नहीं दी हमेशा जब जरुत पड़ी आप हमेशा एक परिवार के मुख्या की तरह एक संद्रक्षक की तरह हमेशा आपने संद्रक्षन देने का काम किया मात तीस सिकत्री साल के ओर में जब खेलने और कूदने की उमर होती है इस उत्रप्रदेश की सबसे बड़ी पंचायद विधान सभा में आपने भेजने का काम किया टिकिट देने का काम किया और यहां की जन्ता सरदारी बैठी है मिरापूर और मोरना के इतियास में सबसे बड़ी जीत इंसान ने बैठे सबी मेरे सरदारों ने देने काम किया था फिर 2009 का इतियास दुराते वे 2024 के अंदर इस महात्मा विधूर की धर्ती बिजना और लोक सबा में विश्वास करके देश की सबसे बड़ी पंचायत में अपने सार्थी साथी और अपने एक मस्बूत हाथ के रूप में देश की सबसे बड़ी पंचायत में भेजने का काम किया यह पूरा समाज उसके लिए रिणी है आपका आज हम एक जुठ हैं हम जानते हैं हम यहाँ पंचाइती छेत्र है स्वर्गे चौदरी चरण सिंग जी का स्वर्गे बावु नाराइंड शिंग जी को मानने वाले लोग है यह जानते हैं मेहमान आएगा तो भड़िया दूद पिलाएंगे काजू बदांग खिलाएंगे और भड़िया मिलाई देके भेजेंगे पर वोट जैन्ट चौदरी जी की है और किसी की इस छेत्र में नहीं है आदेने चौई साब आपका रिन है हमारे उपर और पूरी सरदारी यहां बैटी है मुस्लिम समाज, अल्प संक्या समाज, जलित समाज, पिछड़ा समाज, आज 36 बिराजरी यहां बैटी है वो चाहती है आपके एक निर्देश को लेना, यहां खड़े होके वो आपके एक निर्देश मानने आख काम करेंगे अपने आपको प्रत्यासी मानके, जहन चोधी मानके, मुक्यमंतिर जी मानके आप सब गली गली गाओ गाओ जाने आख काम करेंगे कोई नराज़गी नहीं होगी, यह मत सोचना कि मेरे घर प्रत्यासी नहीं आई, मेरी गली में नहीं नहीं मेरे गाव में आई हैं बताओ हाथ उठाके कोई नराजगी तो नहीं है हाथ उठाके सब अपने आपको प्रत्यासी समझेंगे पर आज मैं पल्ला पसार के आप सब के लिए मेरी बुआ हैं इनके लिए समर्तन लूपी आशिरवाद आप सबसे मांगने आया हूं और ये विश आपने चौई साब वो हैं जब एक पीड़ा मैंने बताई बहुत से लोग कासंपुर खोले के भी आये होंगे दरियापूर के अगंदाजपूर के सब आए हैं जब सड़कों का हाल खराब था चौई साब ने एक बार कहा आपके लिए 23 करोड़ रुपे की बियाइटी से ल पाज की हर गाओं की सड़क यहां बनाने हां काम किया बच्चों के लिए नौजवान साथियां हैं उनके लिए ग्रामीन स्टेडियम की स्थापना करने हां काम किया बोपा में एफर यू यूनिट बनाने हां काम किया इस विकास के पत को बताओ रोकोगे के नहीं रोकोगे मत रोगना जिता के भेज देना और मैं अपील करना चाहता हूँ मेरे बड़े बैठे जिनके बल्बूते हम कदम से कदम मिलाके चलते हैं आप सब लोग इस विश्वास पे कायम रखते हुए स्वरके चौधरी चरंड सिंग जी को मांते हुए स्वरके चौधरी अजीश सिंग जी को मांते हुए स्वरके बाबु नराइन सिंग जी को मांते हुए और संजे चौहान जी के लिए आप लोग की विशेश दिल में हमेशा आपकी दिलों की धड़कन में वाज बसते हैं मैं इतना विश्वास दिलाता हूँ आपका बेटा आपका बच्चा आपका साथी कोई कमी कर देगा तो मेरे बड़े बैटें जो ये कह दे हैं कान पकड़के ठीक कर देंगे पर इस समय कोई कमी मत करना इस समय हमारी भूआ आदने मितलेश पाल जी को और आदने मोदी जी और योगी जी के निर्देश को आप सब मिलके पूरा कर देना मैं जादे समय नहीं लूँगा क्योंकि आप आदने चौदरी साहब को सुनने आए हैं और एक बार फिर 2009 के हितियास को ये 2024 में तो बहुत से ऐसे गाउते मैं वोट मांगने भी नहीं नहीं आपाये था परिवार का ही कोई सहसे आया होगा पर 24 साहब हम विश्वाद दिलाते हैं जितने मत मुझे 22 में और 24 में बिले उससे हर मत में जादे बुआ जी को मिलके जिने का यहां से काम करेंगे आप सब ने इस इतियास कारी सबागों करा इसके लिए सर्व समाजबा का मैं बहुत बहुत आवारी धन्यवाद हूँ जय हिंद जय एंडिये बहुत बहुत धन्यवाद हूँ हमारे बीचवें एंडिये गटवंधन की पर्तियासी बहन मिठ्रेश